हेलो मेरे यूट्यूब फैमिलीज, तो कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप अच्छे होंगे। तो यहाँ पे गैस को ऑन करके चढ़ा दी है कढ़ाई और इंतज़ाम कर रही हूँ बच्चों की छोटी मोटी भूख का। लेकिन उससे पहले बड़ों को प्रणाम और छोटों को हाय। तो यहाँ पे कढ़ाई हो रही है गर्म, डालेंगे उसमें सरसों का तेल थोड़ा सा, बिल्कुल एक से डेढ़ चम्मच ही डालना है। और उसी में डालेंगे हम मूंगफली जिसे हमें फ्राई करना है। अगर आपके पास पहले से फ्राई करके रखी हुई हो तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहीं पे उसे फ्राई होने में लगभग एक से डेढ़ मिनट ही लगता है, क्योंकि ऑयल जब अच्छे से गर्म होता है तो हमारी मूंगफली फटाफट से फ्राई हो जाती है। और यहाँ पे फ्राई हो गया हमारा मूंगफली। इसी के साथ डाल रही हूँ मैं murmura, जिसे हमारे यहाँ मुरी भी कहते हैं। ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है तो इसे हम भून लेंगे। और अगर आपका भुन मतलब कुड़कुड़ा भी है ना, तो आप भूनने के बाद ना ये थोड़ी देर तक मतलब कुड़कुड़ा सा बना रहता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे इसे लगभग 35 से 40 सेकेंड अच्छे से भून लेंगे लगातार चलाते हुए। तो हमारा जो murmura है ना वो अब भुन गया है। तो आपको दिखा दूँ कि ये कितना कुड़कुड़ा सा भुना है। तो बहुत ही जल्दी ये भुन के तैयार हो जाता है और बिल्कुल ही कुड़कुड़ा हो गया है। तो इसे अब हम हमें निकालना है किसी बड़े बर्तन में, लेकिन उससे पहले गैस को हम ऑफ़ कर देंगे। तो यहाँ पे मैं ना बड़े बड़ा सा कटोरा ली हूँ जिसमें ना हम अच्छे से अपने इस नाश्ते को तैयार कर सके। तो हाँ, मैं बता दूँ कि हम बना रहे हैं bhelpuri. bhelpuri का नाम आपने सुना ही होगा। नाम सुनने में थोड़ा सा अजीब है, मतलब इस मुरमुरे से ना कोई ताल्लुक नहीं उसका। और आप देखिए कितना कुरकुरा सा हो गया, आवाज़ भी इसकी कितनी अच्छी क्रंची आ रही है। तो इसी में डालेंगे हम स्वाद अनुसार नमक, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। मैंने इस कलर के लिए डाला है, आप चाहें तो यहाँ लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी के साथ डाल रही हूँ थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर। और इसी वक्त ना आप हरी मिर्च को भी बारीक काट के डाल सकते हैं। और यहीं पे डाल रही हूँ मैं प्याज बारीक काट करके, और उसी के साथ एक बड़े साइज़ का टमाटर भी मैंने बारीक कट करके डाला है। और एक प्याज भी था जिसे मैंने बारीक कट किया था। और उसी में डाल रही हूँ ये हल्दीराम का भुंजिया है, आप कोई भी कंपनी का भुंजिया ले सकते हैं। और उसी के साथ डाल रही हूँ खट्टा मीठा वाला मिक्सचर, आपके पास जो वाला अवेलेबल हो ना आप वो डाल सकते हैं। और उसी के साथ डाला है मैंने एक लेज का पैकेट था जो कि टमाटो फ्लेवर का था, उसके चार पांच चिप्स को ले लेके मैंने अच्छे से क्रश करके डाल दिया है। और लिया है एक नींबू जिसको कि मैंने बीज से कट करके बीज पहले ही निकाल दिया था, उसे अच्छे से निचोड़ देंगे। ये दो दिन पहले का नींबू है, हार्ड हो गया क्योंकि इस टाइम ना हर चीज़ सूख जाता है, मौसम ही ऐसा चल रहा है और हवा भी। और इसी के साथ आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगेगी ना तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। चैनल पे नए आए होंगे ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन पे क्लिक कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो इसके बाद इसमें डालेंगे हम चिली सॉस, यानी कि ग्रीन चिली सॉस। आप इसमें रेड चिली सॉस या फिर टमाटो सॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या आपके पास इमली की चटनी हो ना तो आप वो भी डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। बहुत ही जल्दी बन के तैयार होती है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे स्पून से।
और स्पून से मिक्स करने के बाद ना हम इसको अच्छे से टॉस कर लेंगे ताकि हर जो चीज़ इसमें है ना वो अच्छे से मिक्स हो जाए। अगर आप एक बार बनाएंगे ना तो बार बार इसे बनाना पसंद करेंगे क्योंकि इतनी जल्दी बन जो जाती है। और इसे ले आते हैं सर्विंग प्रोसेस पे, बिल्कुल स्पून से नहीं डालेंगे क्योंकि उतना टाइम नहीं है हमारे पास। ये जो इसके अंदर जो ये murmura है ना ये सॉफ्ट हो जाएगा तो फटाफट से इसे मैंने डायरेक्ट निकाल लिया है प्लेट में। और इसी के ऊपर से डाला है दो चार जो चिप्स बचे थे ना लेज वाले, उसको अच्छे से क्रश करके उस पर डाली हूँ थोड़ा सा धनिया पत्ता। ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ क्योंकि बच्चे के मुंह में जाता है ना तो उन्हें पसंद नहीं आता। तो यहाँ पे सर्व होके यानी कि तैयार है हमारा ये bhelpuri. बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही इंस्टेंट बन के तैयार होता है। तो टाइम आ गया चेक करने का। मैं चेक करके आपको बताती हूँ, पहले आप भी खा लो और उसके बाद मैं खा के बताती हूँ कि कैसा बना है। बहुत ही स्वादिष्ट बने बना था। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और बच्चों ने भी खूब एंजॉय किया। प्लीज़ आप भी ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही इजी है और बिल्कुल घर के सामानों से जो बनके तैयार हुई है ना ये इसके लिए और भी ज़्यादा परफेक्ट है। तो आप बना के ज़रूर ट्राई करना और आपकी ये रेसिपी कैसी बनी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना।